दोस्तों, रोजाना गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए यहाँ से सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लें।
दोस्तों, एक बार फिर से हम आपके लिए BARC की न्यू रिक्रूटमेंट अपडेट लेके आ चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, वर्ष 2023 का नया विज्ञापन जारी हो चुका है और ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया भी इसके लिए आज ही से शुरू होने जा रही है। जी हाँ दोस्तों, 24 अप्रैल 2023 से 22 मई 2023 तक आप इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। ऑल ओवर इंडिया से आप अप्लाई कर सकते हो। मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट इस भर्ती के फॉर्म फिल कर सकते हैं। बम्पर वैकेंसी यहाँ पर निकली है, चार हज़ार तीन सौ चौहत्तर खाली पद है, जिनके लिए आपसे ऑनलाइन आवेदन पत्र मंगाए जा रहे हैं। दसवीं बारहवीं पास आईटीआई डिग्री डिप्लोमा धारक कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर stipendiary trainee category first, category second, technical officer C, scientific assistant, technician की भर्ती निकली है। यहाँ पर हम आपको कंप्लीट जानकारी देंगे कि क्या यहाँ पर पोस्ट वाइज Exam Syllabus इसमें आपका रहेगा, क्या पोस्ट वाइज वैकेंसीज है, क्वालिफिकेशन, एज लिमिट यहाँ पर पोस्ट वाइज क्या रहेगी, क्या सिलेक्शन क्राइटेरिया है, किस कैटेगरी को कितना आवेदन शुल्क जमा करना होगा, कैसे आप इस भर्ती की ऑफिशियल नोटिफिकेशन के पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, कैसे अप्लाई कर सकते हो और कब से कब तक आप अप्लाई कर सकते हो। स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी हिंदी में देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक। इस वीडियो को पूरा देखने पर ही आपके सभी सवाल और डाउट क्लियर होंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना कोई वक्त गंवाए शुरू करते हैं BARC Recruitment 2023 की पूरी जानकारी। जी हाँ दोस्तों, Bhabha Atomic Research Centre, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र BARC के अंतर्गत भर्ती निकली है। यहाँ पर पोस्ट है stipendiary trainee category first, category second, technical officer C, scientific assistant B और Technician B की चार हज़ार तीन सौ चौहत्तर वैकेंसीज यहाँ पर निकली है। बात अगर यहाँ पर इसमें पोस्ट वाइज वैकेंसीज डिटेल की की जाए तो स्टिपेंडी कैटेगरी ट्रेनी फर्स्ट के लिए देख सकते हैं यहाँ पर बारह सौ सोलह वैकेंसीज है। कैटेगरी सेकंड के लिए उन्नीस सौ छियालीस सबसे अधिक वैकेंसीज है। Technical Officer C के लिए एक सौ इक्यासी वैकेंसीज है। Scientific Assistant B के लिए सात है। Technician B के लिए भी चौबीस वैकेंसीज निकली है। बात अगर इसकी इंपॉर्टेंट dates की की जाए तो आवेदन प्रक्रिया इस भर्ती के लिए स्टार्ट होगी चौबीस अप्रैल दो हज़ार तेईस से। लास्ट डेट ऑनलाइन आवेदन करने की बाईस मई दो हज़ार तेईस है। फीस पेमेंट करने की लास्ट डेट भी बाईस मई दो हज़ार तेईस है। एग्जाम डेट अभी डिक्लेयर नहीं की गई है। बात अगर यहाँ पर इसमें सैलरी डिटेल की की जाए तो पोस्ट वाइज आप जानकारी चेकआउट कर सकते हो। कैटेगरी फर्स्ट के लिए छब्बीस हज़ार है, कैटेगरी सेकंड जो एस टी पी है उसके लिए बाईस हज़ार है, और टेक्निकल ऑफिसर के लिए छप्पन हज़ार सौ है, Scientific Assistant के लिए पैंतीस हज़ार चार सौ, Technician के लिए इक्कीस हज़ार सात सौ सैलरी है प्रति माह के लिए।
एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की अगर यहाँ पर बात की जाए तो दसवीं बारहवीं पास, आईटीआई, डिग्री, डिप्लोमा धारक अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट वाइज क्वालिफिकेशन हम आपको इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन की पीडीएफ से दिखाएंगे। बात अगर एज लिमिट डिटेल की की जाए तो यहाँ पर स्टिपेंडी ट्रेनिंग कैटेगरी फर्स्ट के लिए देख सकते हो उन्नीस से चौबीस वर्ष आयु सीमा है। कैटेगरी सेकंड के लिए उन्नीस से बाईस वर्ष आयु सीमा है। टेक्निकल ऑफिसर के लिए अठारह से पैंतीस वर्ष है। Scientific Assistant के लिए अठारह से तीस वर्ष है और टेक्नीशियन के लिए अठारह से पच्चीस वर्ष आयु सीमा है। Application fee general, OBC, EWS category candidates के लिए इसमें पोस्ट है जो स्टिपेंडी ट्रेनिंग कैटेगरी फर्स्ट उसके लिए एक सौ पचास है, कैटेगरी सेकंड के लिए सौ रुपये है, टेक्निकल ऑफिसर के लिए पाँच सौ है, Scientific Assistant के लिए एक सौ पचास है, टेक्नीशियन के लिए एक यहाँ पर सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस है। और जो S C, S T, P H या फीमेल कैटेगरी है किसी भी पोस्ट के लिए उनको फ़ीस जमा नहीं करनी होगी। डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग से आप ऑनलाइन फीस पेमेंट कर सकते हो। बात अगर सिलेक्शन क्राइटेरिया डिटेल की की जाए तो स्टिपेंडी ट्रेनिंग कैटेगरी फर्स्ट और Scientific Assistant बी के लिए कंप्यूटर बेस्ड स्क्रीनिंग टेस्ट और इंटरव्यू होगा। और यहाँ पर स्टिपेंडी कैटेगरी सेकंड ट्रेनिंग के लिए देख सकते हो टेक्नीशियन बी के लिए प्री टेस्ट, एडवांस टेस्ट और स्किल टेस्ट होगा। Technical Officer/C के लिए केवल इंटरव्यू के आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। ऑनलाइन तरीके से आप आवेदन कर सकते हो, ऑल ओवर इंडिया से आप अप्लाई कर सकते हो। barc.gov.in और barconlineexam.com ये इसकी official website है जिससे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों, इस भर्ती की ऑफिशियल नोटिफिकेशन की पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए और डायरेक्टली Apply Online करने के लिए आपको हमारी वेबसाइट I N D सरकारी नौकरी डॉट इन का लिंक नीचे description plus first comment box में मिल जाएगा। और हमारे इस पेज पर विजिट करके इस पेज के एंड में आप देख सकते हो यहाँ पर इंपॉर्टेंट लिंक्स का आपको सेक्शन दिया गया है। यहाँ पर अलग-अलग लैंग्वेज, इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज में दो नोटिफिकेशन के लिंक दिए गए हैं। आप यहाँ से कोई भी लैंग्वेज की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर आप जैसे लिंक पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर इंग्लिश की नोटिफिकेशन ओपन हो जाएगी और साथ साथ ही हिंदी की पीडीएफ भी ओपन हो जाएगी। आप कोई सी भी लैंग्वेज में यहाँ से आप अपनी अकॉर्डिंग यहाँ से जानकारी चेकआउट कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो सबसे पहले यहाँ पर आपको डेट दी गई है आवेदन करने की, चौबीस अप्रैल से बाईस मई तक ऑनलाइन आवेदन चलेंगे। केवल ऑनलाइन तरीके से ही आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हो। यहाँ पर थर्ड नंबर का ये एडवर्टाइजमेंट है BARC के अंतर्गत। सबसे पहले आप यहाँ पर इसमें वैकेंसीज इन्फॉर्मेशन चेकआउट कर सकते हो और सैलरी डिटेल चेकआउट कर सकते हो। टेक्निकल ऑफिसर के लिए जो सी है इसके लिए एक सौ इक्यासी वैकेंसीज है, ग्रुप ए की ये पोस्ट है, लेवल टेन के अंतर्गत छप्पन हज़ार सौ सैलरी है। Scientific Assistant बी के लिए सात वैकेंसीज है, ग्रुप बी की ये पोस्ट है, लेवल सिक्स के अंतर्गत पैंतीस हज़ार चार सौ सैलरी है। टेक्नीशियन बी के लिए चौबीस वैकेंसीज है, ग्रुप सी की पोस्ट है, लेवल थ्री के अंतर्गत इक्कीस हज़ार सात सौ सैलरी है। इसी तरह जो यहाँ पर ट्रेनिंग स्कीम है, स्टिपेंडी ट्रेनिंग की कैटेगरी फर्स्ट के लिए बारह सौ सोलह वैकेंसीज है, फर्स्ट ईयर के लिए चौबीस हज़ार रुपये सैलरी है और सेकंड ईयर के लिए छब्बीस हज़ार है। कैटेगरी सेकंड के लिए दो हज़ार नौ सौ Vacancies है, बीस हज़ार फर्स्ट ईयर के लिए और सेकंड ईयर के लिए बाईस हज़ार रुपये सैलरी है प्रति माह के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर ये Vacancies और सैलरी डिटेल की आप जानकारी चेकआउट कर सकते हो। इसी तरह यहाँ पर आपको कैटेगरी वाइज Vacancies दी गई है कि किस कैटेगरी के लिए यहाँ पर कितनी Vacancies निकली है। सभी पोस्ट के लिए आप डिसिप्लिन वाइज और कैटेगरी वाइज Vacancies की जानकारी चेकआउट कर सकते हो वीडियो को पॉज करके। साथ ही साथ बात अगर क्वालिफिकेशन डिटेल की की जाए तो क्वालिफिकेशन की जानकारी भी आपको यहाँ पर इसमें दी गई है। यहाँ पर आप देख सकते हो इन्हीं के सामने आपको यहाँ पर क्वालिफिकेशन की डिटेल भी दी गई है। Tenth, twelfth, I T I degree, diploma, B, B tech, master degree धारक, बीएससी से आप अप्लाई कर सकते हो। क्वालिफिकेशन अलग अलग दी गई सभी पोस्ट के लिए जो आप चेकआउट कर सकते हो। और स्क्रॉल डाउन करते हुए आप यहाँ पर कंप्लीट डिटेल चेकआउट कर सकते हो इस भर्ती से रिलेटेड। यहाँ पर क्वालिफिकेशन एज लिमिट की भी जानकारी दी गई है। एज लिमिट की जानकारी आप यहाँ से पोस्ट वाइज चेकआउट कर सकते हो। किस पोस्ट के लिए क्या आयु सीमा रहेगी, किस कैटेगरी के लिए क्या एज रिलैक्सेशन रहेगी, जैसे कि ओबीसी को तीन साल की छूट मिलेगी, एस सी एस टी के लिए पाँच साल की है, पी डब्ल्यू बी डी अनरिजर्व के लिए दस साल की, P W B D O B C के लिए भी दस साल की है, P W B D S C S T के लिए पंद्रह साल की है, यहाँ पर तेरह साल के जो ओबीसी है उनके लिए, और ई एक्स सर्विसमैन ई एस एम के लिए तीन साल की है। और साथ ही साथ यहाँ पर बाकी की कैटेगरी के लिए भी आप एज रिलैक्सेशन चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पर सिलेक्शन क्राइटेरिया की डिटेल दी गई है। टेक्निकल ऑफिसर के लिए यहाँ पर इंटरव्यू होगा और जो Scientific Assistant B category first है उसके लिए यहाँ पर कंप्यूटर बेस्ड स्क्रीनिंग टेस्ट और इंटरव्यू के आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। जो Technician B category second है उसके लिए यहाँ पर स्टेज फर्स्ट में प्री टेस्ट होगा, स्टेज सेकंड में एडवांस टेस्ट होगा, स्टेज थर्ड में स्किल टेस्ट होगा। स्टेज फर्स्ट में आप देख सकते हो यहाँ पर पैटर्न दिया गया है। यहाँ पर स्क्रीनिंग टेस्ट होगा जो 50 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे। यहाँ पर चार ऑप्शंस दिए जाएंगे सभी के लिए, जैसे कि मैथमेटिक्स के लिए 20 क्वेश्चंस होंगे, साइंस के लिए 20 क्वेश्चंस होंगे, जनरल अवेयरनेस के लिए 10 क्वेश्चंस होंगे। तो यहाँ पर इसका पैटर्न दिया गया है। इसी तरह एडवांस टेस्ट होगा उसके लिए भी आपको जानकारी दी गई है। यहाँ पर जो टेस्ट होगा वो 50 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे, इसके लिए भी चार ऑप्शंस मिलेंगे। यहाँ पर आपको इसमें डिटेल्स दी गई है, आप चेकआउट कर सकते हो। स्किल टेस्ट की भी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर दी गई है। इसी तरह how to apply का प्रोसीजर दिया गया है। इस पोर्टल से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। barconlineexam.com ये इसका ऑफिशियल पोर्टल है जिससे आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। फोटोग्राफ सिग्नेचर का साइज दिया गया है। आवेदन करते समय आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो कितने के बी में और आपको कैसे फोटोग्राफ सिग्नेचर डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड करने होंगे, क्या यहाँ पर फीस रहेगी, किस कैटेगरी के लिए, वो आप यहाँ से वीडियो को पॉज करके चेकआउट कर सकते हो। एग्जाम सेंटर की पूरी लिस्ट है, ऑल ओवर इंडिया के अंतर्गत ये एग्जाम सेंटर रहने वाले हैं। ऑल ओवर इंडिया से आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हो। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आप जैसे स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर आपको बाकी की डिटेल दी गई, जनरल इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं जिनको आप रीड आउट कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पर आपको ये पूरी पीडीएफ रीड करना अनिवार्य है अप्लाई करने से पहले।
इंग्लिश या फिर हिंदी की पीडीएफ भी आप इसी तरह से यहाँ से रीड आउट कर सकते हो। कंप्लीट जानकारी दी गई है। रीड करने के बाद में आप इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए भी हमारे पोर्टल पर Apply Online का लिंक है। इस लिंक पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो इसका ऑनलाइन का ये पोर्टल ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। पीडीएफ आप इसके यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। इंग्लिश पीडीएफ और यहाँ पर हिंदी पीडीएफ का लिंक दिया गया है। यहाँ से आप इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट सेक्शन से भी आप इंग्लिश या फिर हिंदी की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। आवेदन करने की यहाँ पर आपको डेट दी गई 24 अप्रैल से 22 मई तक आवेदन चलेंगे। फीस पेमेंट भी आप 22 मई तक ही कर सकते हो। और आवेदन करने के लिए वन टाइम रजिस्ट्रेशन का यहाँ पर ये सेक्शन दिया गया, यहाँ से आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा ऑनलाइन आवेदन करने के लिए। अगर आपने पहले से रजिस्ट्रेशन किया है तो आपको डायरेक्टली लॉगिन करना होगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, उसके बाद में डॉक्यूमेंट्स वगैरह, फोटोग्राफ, सिग्नेचर अपलोड करने होंगे, क्वालिफिकेशन डिटेल फिल करनी होगी, एप्लीकेशन फीस का पेमेंट करना होगा, उसके बाद में फाइनली फॉर्म सबमिट कर देना होगा। ये सिंपल से प्रोसेस है जिनको फॉलो करते हुए आप आवेदन कर सकते हो। सबसे पहले वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना होगा, उसके बाद में बाकी का प्रोसीजर आपको कंप्लीटली यहाँ पर करना होगा स्टेप बाय स्टेप। तो दोस्तों इस तरह से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। बाकी की जानकारी के लिए आप official website पर भी विजिट कर सकते हो। BARC की ये official website है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर हम डेली गवर्नमेंट जॉब्स की ऐसी ही बिग अपडेट अपलोड करते हैं।